बॉलिवुड में चल रहा है वेडिंग दसीजन तो सल्मान खान के लिए भी आया मारुज का प्रपोजल पब्लिकली दबंग खान को मिला शादी का रिष्टा तो टाइगर ने भी कर दिया अपनी वेडिंग डेट का खुलासा बॉलिवुड में नई साल की शुरुआ थी बैंड बाजा और बारात से हुई है अब तक कई स्टार शादी के बंधन में बंध चुके हैं वहीं जब बाद शादी की होती है तो लोगों को बी टाउन के दबंग और सल्मान खान की याद भी जरूर आती है आखिर सल्मान ऐसे पॉपुलर आक्टर जो है जिन्होंने अभी तक अपना घर नहीं बसाया है और 58 साल के उम्र में भी कुवारे और सिंगल ही है अब तक सल्मान से हजार बार ये सवाल पूछा जा चुका है कि वो कब मिस्स खान को अपने घर लेकर आएंगे जिसका जवाब हर बार सल्मान भ मीच एक बार फिर बीटाउन में सुर्ख्यों मिचाई है सल्मान खान की शादी की खबर भई आखिर 58 साल की मोस्ट एलिजिबल बाचलर सल्मान के लिए शादी का रिष्टा जो आया है जिहां सल्मान के साब ने एक शादी का ओफर आया है दरसल ये मामला तब चर्चा का व पूछा क्या आप मुझसे शादी करेंगे तब सल्मान नी जवाब देते हुए कहा मेरी शादी की दन चले गए आपको मुझसे 20 साल पहले मिलना चाहिए था अब सल्मान के इस जवाब से उस्माहिला रिपोर्टर का दिल तो टूटा ही साथ ही साथ उन फैंस की उमीदे भी खतम हो गई जो सल्मान को शादी के बंधन में बंधने उवे देखना चाहते थी क्योंकि सल्मान की मुताबिक अब उनके धुले बनने के उम्पर निकल चु सैश्वरे राय संगीता बचलानी से लेकर केटरीना कैफ तक से जुड़ चुका है सल्मान और संगीता की तो शादी की डीट भी तिक्स हो चुकी थी लेकिन एन वक्त पर सल्मान ने अपना इरादा बदल लिया था जसका आलम ये है कि सल्मान आज तक कुआ रही बैठी है Bureau Report E24